हाई फ्रेंज अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और बल आइकन दबाएं हलो दोस्तों एक और चौकीदार निकला चोर विजेपी सांग्षद ने रक्षा मंत्री के फर्जी हस्ताक्षर दिखा कर ठगे दो करोर मोदी के एक और चौकीदार खुद के घर में चोड़ी करते हुए पकरे गए है मंगलवार को विजेपी राश्री महा सचीव पी मुल्डी धर राव के खिलाफ क्रिमिनल केस दायर हुआ उनके साथ आटों लोगों पर आरोप है कि उन्होंने राज के दलाल से दो दशमीक एक पांच करोर रुपे लिए इसके बदले उन्होंने उससे कींद्र सरकार में मनोनित पद का वादा किया दलाल का नाम है महीपाल रड़ी ये ही बताया जा रहा है ये हैदराबाद का रहने वाला है महीपाल की पत्नी प्रवर अना रड़ी ने सरू रन नगर में पुलिस थाने में अपराधिक मामला दच कराया है। राव पर आरोप लगाया है उन्होंने 2.5 करोर के बदले फार्मा एक्सल चेर्मेन पद दिलवाने का जूटा वादा किया। शिकायत करताने राव पर कींद्रिय रक्षा मंत्री निर्मला सितार रमन के जाली हस्ताकशर के साथ नियुक्ती पत्र बनाने का आरोप लगाया है। पुलिस ने मामला लिख लिया है मुली धर राव ने अपनी उपर लगे किसी भी आरोप को जुटलाया है और कहा भी कि उनका इस मामले से कोई लेना देना नहीं है। चुनाव नस्दिक है ऐसे में कोई पाड़ी बिजेपी को शिकंज में लेने का कोई मौका नहीं छोड़ सकती। अगे फर्जी आरोपों के खिलाफ एफ आई आर लिखवाई थी। साथ ही हैदराबाद और तिरूपती अन्या नेताओं ने भी इसी मामले में एफ आई आर दर्ज कराई थी। अगामी चुनाव में उनकी छवी बिगारने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने अपने लॉयर से जल्द से जल्द सच सामने लाने को कहा है। ताकि राज नेति के रादों का भांडा फोर हो सके। मुल्डी धर्राओ पर सी आर पी सी की धारा एक सो चौवन के तहट केस दर्ज हुआ है। हमारे यूट्यूब चानल यानि माइन दी न्यूस को अभी सब्सक्राइब कीजिए। हम एक बार फिर से कई सारे ऐसे संसनी खेस खुलासों के साथ आपके लिए हाजर हो जाएंगे। तब तक के लिए अलविदा और शुक्रिया। माइन दे न्यूस रूम की रिपोर्ट तैंक यू फॉर वाचिंग आर वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।